पतनिया चाय तो अपने ससुराल भी स्वर्ग मना सकती है माई के जाके अगर मैं तुमसे गुस्टा हो गई तो तुम क्या करोगे तो मैं चला जाओंगा हाँ तुम मुझे मनाओगी नहीं तुम मान दिकाओं यार बैस्टी हाँ अगर मैं मर गया तो मरने के बाद भी चुडाली रहेगी लड़की फनी होनी चाहिए अब सारा तो पैंसिल भी होती है बेबी आज न मेरे दोस्त आ रहे है तो मैंना उनसे मिलने जा रहा हूँ तुम पागल हो क्या क्या हुआ जब वो तुम से मिलने आ रहे तो तुम क्यों जा रहे हो अब तो इस्क की हदी हो गई वो कहती है मेरे पती का भी रिचार्ज करवाओ बेबी हाँ जी आप पड़े लिखे हो ना हाँ जी तो मेरे एक सवाल का जवाब दो 80 प्लस 90 कितने होए 100 100? कैसे? अकड़ पकड़ बंबे बहो 80 90 पूरे 100 तुम से ना में परेशान हो गया हो कभी-कभी सोचते हो तुम से ब्रेक अप कर लू सोचते हो ना तो सोचते रहो कभी करना मत परना पता है ना क्या होगा क्या होगा? वो तुमारा आखरी दीन होगा बंचे मुसी बंचे गल्फेंट बनोगी मेरी बाई बनोगी मेरे 50% प्रोपर्टी दोगी चलो बाई बन जाता हूँ चलो बाई मेरा फोन खराब हो गया मेरी जिन्दी खराब होगी मैंने किसी को कुछ बोला कैसे मनाओ चॉकलेट डे मेरी वाली तो गुटका खाती है अबे यार क्या ही फाइदा तुम्हें कुछ भी बोल गे तुम सुन्दी तो होनी अच्छा बाबा अब से आपकी हर बात सुनूंगी भी और हर बात मानूंगी भी अच्छा एक बार वीडियो गॉल पर आओ ना यार भी मूड नहीं है आज पुरानी गल्फरेंड रास्ते में मूड मूड के देख रही थी कासम से ऐसे फिलिंगाई जैसे पुराने सिंकार में अभी भी थोड़ा सा बैलेंस बाकी है बहुत जादा ठंड लगने लगे तो अपनी पत्नी से बात कर लीजिए आपका खोन खौलने लगेगा तुम्हें हर बात पर इतना गुस्सा क्यों आता है मुझे आता है गुस्सा तो तो एक काम गरो या तो गुस्सा छोड़ दो या फिर मुझे ओके बाई कौन कहता है के इस के यह सुनो 14 फैप को क्या है गॉल्फन है नहीं सिंगल हूँ तो फिर सुमा है इतनी संदर होना क्या करूँ फिल्टर हटा के दिखा तुमने शादी से पहले क्यों नहीं बताया कि तुम घरीब हो यार हजार बार तो बोला था कि मेरा तुम्हारे सिवा कुछ नहीं है बेबी एक बात बताओ क्या? अगर मैंने तुम्हें धोका दे दिया तो तुम क्या करोगी? मैं कुछ नहीं करोगी बस तुम्हारा सर पोड़ दूगी और तुम्हारा प्तैर तोड़ दूगी और कुछ नहीं करूंगी पर बीबी मैं तो मजाग कर रहा था पर मैं नहीं कर रही थी जोर का जटका हाई जोर हो सा